नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वीडियो है निमरा अहमद का और इसका टाइटल है Indian Navy's big operation rescued 19 Pakistanis from Somali pirate. तो चलिए भाई देखते हैं कि पाकिस्तानी पब्लिक जो है वो इस पर किस तरह से रिएक्ट करती है, क्योंकि भाई भारत की सेना को वो अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझते हैं, हिंदुओं को सबसे बड़ा दुश्मन समझते हैं। और इसके बाद भी जब उनके कानों में ये खबर पहुंचेगी कि भाई इंडियन नेवी के कमांडोज ने उनके 19 बंदों को बचाया है सोमाली पायरेट से अपनी जान दांव पर लगाकर, तो उनका रिएक्शन कैसा रहता है, चलिए आइए सुनते हैं।
Definitely, it's a good sign, good gesture for uh, on a humanitarian grounds. We really appreciate for that. Uh, no doubt, we are a line enemy. Despite of that, uh, they're doing a good job. So we like it. Thank you.
देखिए, हम कहते हैं, हम हमेशा से ये कहते हैं कि वो हमारे दुश्मन है, वो चाहते तो कहते कि इनको होस्टेज बनाए रखो, हम सिर्फ ईरानियों को बचा के लेके जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने ये भेदभाव नहीं किया है। इसके बाद एक क्या जेस्चर जा रहा है और हमने शुक्रिया भी अदा नहीं किया उनका।
नहीं देखें, वो गवर्नमेंट लेवल पे क्या करते हैं, who cares, but we can't change our neighbours. We are neighbour, we have to live
Government level पर ही जो किया जाता है वही केयर होता है सर। गवर्नमेंट की तरफ से बयान आएगा वही सही बयान माना जाता है, वही उस देश की दिशा और विचार व्यक्त करता है। आम आदमी क्या बोल रहा है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर सरकार वहां की बोल रही है तो फर्क पड़ता है। और अभी तक तो कोई बयान नहीं आया है पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तरफ से। अरे कुछ थोड़ी बहुत शर्म आए तो thank you का एक नोट ही जारी कर दो भाई, लेकिन नहीं करोगे, पता है हमें।
have to live together. So being a human being, being a uh, common man, I like that. It's a good gesture. I, it's a good gesture.
अच्छा, अब उस एरिया के अंदर भारत की इंपॉर्टेंस और बढ़ गई है, क्योंकि एक तो उन्होंने 36 घंटों के अंदर दो ऑपरेशन किए हैं वहाँ पर और बखूबी रेस्क्यू किया है, तो उसके बाद आपको क्या लगता है उनकी इंपॉर्टेंस अरेबियन सी में कितनी मैटर करेगी?
नहीं नहीं नहीं, इंपॉर्टेंस बढ़ना एक अलग फैक्टर है। अगर ये अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान नेवी को अवेलेबल होती है तो डेफिनेटली वो भी जाते, वो भी यही काम करते।
<laughs> सर आपको जरा भी आइडिया नहीं है, आपकी पाकिस्तानी नेवी ने वो सिग्नल इग्नोर कर दिया। जाते, अरे अपनी बेशर्म नेवी से पूछो जाकर ना सवाल, उन्होंने इंडियन नेवी से मदद नहीं मांगी थी। मेरी बात समझिए, जब भी कोई ऐसी चीज होती है, जब भी कोई फंसते हैं तो वो डिस्ट्रेस सिग्नल भेजते हैं और वो ब्रॉडकास्ट किया जाता है और वो हर जो भी आसपास नेवी है सारे लोगों के पास पहुंचती है वो चीज, और उसके बाद रिस्पॉन्ड किया जाता है। तो इंडियन नेवी को जब वो सिग्नल मिला तो उसने रिस्पॉन्ड किया, सिग्नल पाकिस्तानी नेवी को भी मिला होगा, लेकिन उन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया।
क्यों नहीं किया रिस्पॉन्ड? <laughs> और आप ये कहें कि करते, अरे जाके कुछ पढ़ लिया करो सर, पता कर लो कि कैसे ऑपरेशंस होते हैं।
तो इट इट डजेंट मीन कि उन्होंने ये काम किया है, तो उसके हिसाब से हम उनकी जो गलतियाँ उनको माफ़ कर दिया जाए।
कौन सी गलतियाँ?
जैसे वो कश्मीर पे कर रहे हैं ना, कश्मीर कश्मीर पे जो उनकी इन्फ्यूजन है, कश्मीर
कश्मीर आपके अब्बा का है, आपके चाचा का है, आपके ताऊ का है, किसका है? कश्मीर आपकी बपौती है, बपौती है। अरे अपने बलूचिस्तान वालों पर पूछ लो क्या हो रहा है। कश्मीर की बात बाद में करना।
कश्मीर पे जो तसल्लुत किया हुआ उन्होंने, तो उसको तो इग्नोर नहीं किया जा सकता ना। उस
हमारे कश्मीर का क्या हाल है? देखिए सरहद पार पे ना बाद में बात कर लेंगे, पहले अपने कश्मीर का बताएं।
अल्हम्दुलिल्लाह क्या है हमारे कश्मीर में, क्या नहीं है?
कश्मीर में तो मैं तो रिसेंटली उसका विजिट भी करके आई हूँ, जो हालात है मैंने तो अपनी आंखों से देखा है। देखिए क्या अभी किसी भी खित्ते में क्या चीज़ मैटर करती है, एक तो बेसिक फैसिलिटीज़ हो, दूसरा आपकी educational राइट्स हो, दूसरा आपको बेसिक जो जीने के लिए फैसिलिटीज़ चाहिए होती है वो होती हैं। जब उनको इस चीज़ के उन, उनको ये सारी चीज़ें नहीं मिल रही हैं तो देखिए हमें तो पहले अपने कश्मीर को सुधारना है ना।
देखिए नहीं देखिए ये डिपेंड करता है कि आप टेबल के किस तरफ बैठे हैं। आप विद इन रिसोर्सेज लेके जाएंगे, हमारे गवर्नमेंट के पास या हमारे मुल्क के पास जो रिसोर्सेज है उसके अंदर रहते हुए अगर आप लास्ट सेवेंटी फाइव ईयर्स देखें, उसमें जो जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था तो पाकिस्तान के पास था क्या? अब देखें ना सेवेंटी फाइव ईयर में जो डेवलपमेंट हुई है, रिसोर्सेज को यूटिलाइज़ किया है, डेफिनेटली हमारे पास सिवाय ह्यूमन पावर के और कुछ भी नहीं है। कैपिटल चाहिए।
जो हमारे पास इंडस्ट्रीज आई थी उनका भी हमने खुद बुरा हाल किया है।
वो वो पॉलिटिकल डिसीजन हुए हैं। जब हमने नेशनलाइज किया, भुट्टो दौर में नेशनलाइज हुई, इंडस्ट्रीज़ हुई, तब के बाद इंडस्ट्री स्केर्ड हो गया, डर गया, वो इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाह रहा।
अच्छा हाँ, ये तो हम कश्मीर पर बात ले गए ना, आप कह रहे हैं उनकी गलतियों को नज़रअंदाज, कौन सी गलतियाँ?
लेकिन आप इंडस्ट्री किनकी इंडियन गवर्नमेंट की definitely we are align enemy. हमारे अगर देखा जाए सबसे बड़ी गलती ये है कि हमारी जो स्पोर्ट्स है ये फ्लरिश होनी चाहिए। क्रिकेट क्रिकेट को अलाउ नहीं करते, पाकिस्तान के साथ खेलना पसंद नहीं करते, तो किस तरह हम कर सकते हैं उसको?
अबे गधे, संबंध किसने बंद किए हैं? कारोबार किसने बंद किया है? रिलेशन किसने बंद किए हैं? तुम्हारी सरकार ने बंद किए, तुम्हारे फॉर्मर पीएम इमरान खान ने बंद किए। तुम बंद करो तो ठीक, हम ना जाएं खेलने तो प्रॉब्लम। भारत पाकिस्तान में मैच हुए हैं ना, थर्ड वेन्यू पे मैच हुए हैं। हमारी प्रॉब्लम सिर्फ इतनी है कि हम पाकिस्तान से मैच पाकिस्तान में आकर नहीं खेलेंगे, सिक्योरिटी कंसर्न है। और कह दो कि ये झूठी बातें हैं सिक्योरिटी कंसर्न में। अभी तुम्हारे यहां कल ही धमाका हुआ है पीटीआई की रैली में, मरे हैं लोग। बलूचिस्तान में बाच में इतना बड़ा हमला हुआ है। तुम्हारे यहां की मीडिया रिपोर्ट कहती है कि 70% टेरर एक्टिविटीज बढ़े हैं, और उसके बाद कहते हो कि जी हम आ जाएं खेलने। यह गलती है हमारी, हम खुद को मौत के मुंह में ढकेल दें हम अपने प्लेयर्स को, यह गलती है।
पढ़े लिखे जाहिलों से ना भरा पड़ा है पाकिस्तान, कसम से।
एक पर्टिकुलर पॉइंट टू पॉइंट जाएं, इट्स अ गुड जेस्चर। वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी थी, मॉरल लाइबिलिटी भी थी कि वो रेस्क्यू करते, तो उन्होंने किया। It doesn't mean to say कि हम उनको गले से लगा लें, कुछ नहीं, दैट्स इट.
अच्छा, तो फिर क्या करें?
एप्रिसिएशन लेटर एक लिख के भेज दें, थैंक यू कह दें, दैट्स इनफ. और क्या कहना उनको?
तो ऊपर ऊपर से लेटर लिख के भेज दें।
नहीं, पेंसिल से लिखते हैं, ऊपर से कौन सा लेटर लिखा जाता है?
पेंसिल से तो लिखते हैं।
देखें
वैसे मैं कह रही हूँ कि देखिए बड़ा अच्छा ये जेस्चर है, ये हैरानगी की नहीं, बड़ा एक अच्छा जेस्चर है।
हाँ, तो और और क्या किया जाए, और क्या किया जाए, आप बताएं ना, और क्या क्या कर सकते हैं?
हाँ, अब आप कह रहे हैं ना कि वो एनिमी है हमारा, उनसे बनता नहीं है, तो वो हाँ
नहीं, हमने चार जंगें लड़ी हैं उनके साथ, 48 से लेकर अब तक 99 तक हम कितनी जंगें लड़ चुके हैं।
और कितनी लड़नी है?
इतनी बातें सुनने के बाद मुझे ये लग रहा है ना कि फालतू में बचाया गया उन पाकिस्तानियों को, उन्नीस पाकिस्तानियों को मरने के लिए छोड़ देती नेवी हमारी। ये सुनना है, ये सुनना है, ये है पाकिस्तान के असली असली जो माइंडसेट है ना। ये ये पढ़ा लिखा आदमी है, कोई अनपढ़ बोल रहा होता तो चलो समझ में आती बात, ये पढ़ा लिखा आदमी बोल रहा है, जरा भी एहसान नहीं माना। ये मैंने बोला था ना कल के वीडियो में बोला था मैंने, एहसान फरामोशी इनके डीएनए में है।
नहीं, नो, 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 कोई पाकिस्तानी नहीं चाहता जंग लड़ना, कोई नहीं चाहता। हमारी इकॉनमी सर्वाइव ही नहीं करती विद जंग, ठीक है। हम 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 अपने पॉपुलेशन को अपने दे नहीं पा रहे, हम जंग तो अफोर्ड ही नहीं करते ना। नॉट ओनली वी, इंडियन भी अफोर्ड नहीं करता। इंडियन में 140 करोड़ की आबादी है, डेढ़ बार, तो वो तो हमसे कई गुना आ गया, उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, तो हम ज़्यादा फ्लरिश कर सकते हैं, लेकिन हमारी मजबूरी है।
डेढ़ बिलियन के बाद। हाँ देखिए जंगे अभी हम अफोर्ड नहीं कर सकते बिल्कुल भी, हम उस हालत में नहीं है, वो उनकी इकोनॉमी स्टेबल है।
देखें, अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन अब देखिए मेरी बात, ऑनेस्टली स्पीकिंग, पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहे हैं, कोई पॉलिटिकल पार्टी इस चीज़ को इंडियन की जो दुश्मनी है इसको यूटिलाइज़ करके वो वोट नहीं मांग रहे, लेकिन बदकिस्मती से इंडिया में जब भी इलेक्शन होता है, मोदी साहब कोई ना कोई ऐसा इवेंट ज़रूर करते हैं जिससे वो इवेंट नहीं तो
जाने दे सर, हमारे तो डब्बे डब्बे पर लिखा है कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। हमारे तो जब इलेक्शंस होते हैं हम तो हर रैली निकालते हैं कि हम कश्मीर को बचाएंगे।
नहीं नहीं नहीं, नहीं हम हम इंडिया हम इंडिया को प्रोजेक्शन नहीं दे रहे, हम इंडिया को प्रोजेक्शन नहीं दे के इलेक्शन लड़ते।
तो कश्मीर और किससे हासिल करना है हमने?
तो इंडिया में जो पाकिस्तान वो करते हैं, इंडियन जो करते हैं, वो तो मुसलमानों के ऊपर तशद्दुद करते हैं, मुसलमानों के अगेंस्ट करके तो इलेक्शन लेते हैं।
देखिए मैं आपकी ना ओपिनियंस बिल्कुल समझ रही हूँ, क्योंकि हम एक तो अपोजिट कंट्रीज है, तो वो एक हमारे दिल में गुबार है। लेकिन देखिए मुसलमानों की, जब मैंने स्टडी किया ना भारत को, तो वहाँ पर मुसलमान को सहूलतें भी बहुत ज़्यादा मिल रही है। इवन मैंने उनके साथ पॉडकास्ट पॉडकास्ट आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, तो वो तो कहते हैं हम इंडियन हैं, हमें हर सहूलत मिल रही है, हम तो पाकिस्तान आना पसंद नहीं करेंगे।
डेफिनेटली मैम, वहाँ पे 40 करोड़ से ज़्यादा आबादी मुस्लिम्स है, लेकिन वो मुस्लिम्स आधा तीतर आधा बटेर हैं, उनमें से हार्ड कोर मुस्लिम्स कितने रह गए ये देखें हम। शाहरुख
पाकिस्तान क्यों नहीं बुला लेते फिर हम उनको, हम इतने खैर ख्वाह हैं उनके।
वाई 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 शुड वो वहाँ पे रहना चाहते रहें, ये लिबर्टी है, लिबर्टी ऑफ फ्रीडम है, लिबर्टी ऑफ लिव, जहाँ जाना चाहते रहें। हम पाकिस्तान की जो जोग्राफिक पोजीशन देखें, क्या ये पीस ऑफ लैंड इतनी पॉपुलेशन को कहता है, हम अपनी पॉपुलेशन को कैटर नहीं कर पा रहे, हम इंडिया से बुला लें? नहीं, वो उनकी अपनी है, चाहें तो इंडिया में एक नया पाकिस्तान बना लें, वो बना वो।
ओहो, ये खैर ख्वाही।
ये असली बात है।
ये है असली बात जो हर पाकिस्तानी के दिमाग में है कि अब इंडिया में पाकिस्तान बना लें। बेटा चिंता मत करो, पाकिस्तान के भीतर कई पाकिस्तान बनाएंगे हम लोग, याद रखना मेरी बात। और बनेगा, और तुम्हारी गलतियों की वजह से बनेगा। हम देखेंगे पाकिस्तान बनता हुआ, चिंता मत करो। 71 में बांग्लादेश हम देख चुके हैं, और भी बनाएंगे। बात मिर्ची की तरह लग रही होगी, जो आपने ये बात कही है ना, ये ठीक उसी का जवाब था। आप कहने को बना ले पाकिस्तान में, भारत में एक और पाकिस्तान बना लें। आप और लड़वाना चाहते हैं हमारे हिंदू मुसलमानों को, यह है आपकी मेंटालिटी। और इसीलिए जिसको भी आप मानते हो ना, अपने ऊपर वाले को, जिसको भी मानते हो, वो बजाया जा रहा है आपकी 76 ईयर्स से। और अभी इतनी बुरी हालत होगी आपकी, इतनी बुरी हालत होगी, रोटी के लिए तरसेंगे आप लोग, यकीन मानिए, रोटी के लिए। अभी तो शुरू हुआ है खेल, अभी तो शुरू हुआ है। आपके इमरान खान और बुशरा बीबी को डाल दिया ना जेल में, गए ना 10 साल के 14 साल के लिए तोशाखाना वाले केस में, और धीरे से इमरान को टपका देंगे। उसके बाद क्या होगा आपके मुल्क में? सिविल वॉर होगी सर, सिविल वॉर होगी, और उसमें इंडिया का कोई हाथ नहीं है, कोई हाथ नहीं है। और आप जितना भी कहते रहें, दुनिया देख रही है किसका हाथ है। अभी बलूचिस्तान भी आपके हाथ से जाएगा। और जिन जिन पाकिस्तानियों को लगता है ना, नहीं नहीं ये सब बकवास की बातें हैं, कोई इसका सिर पैर नहीं है, आज के जमाने में ऐसा नहीं हो सकता। 71 में भी पहले यही लोग कहते थे, नहीं नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, और ये है और वो है, लेकिन हो गया। कोई बात।
वो बनाना वो बनाना चाहते बनाए, उन्हें कोई नहीं रोक सकता।
देखा ये ये पॉइंट तो अभी तक बना क्यों नहीं अगर वो तंग है तो?
आप क्या समझते हो कि एक जो मूवमेंट होती है एक दिन में, अब खालिस्तान तहरीक कितने अरसे चल रही है, अभी तक उसके रेफरेंडम यूएसए में हो रहे हैं, बाहर हो रहे हैं, क्या वो बन गया?
अच्छा मैं आपको एक बात बताऊँ, खालिस्तान मेरा नहीं ख्याल कि ना यहाँ पर किसी को पता होगा, जब खालिस्तान का मैप देखते हैं ना तो ये पूरा पंजाब भी उन्होंने अपने मैप में शामिल किया हुआ है। हम बड़ी हम बड़ा कहते हैं, बड़ा खालिस्तान के झंडे गाड़ते हैं
तो मैं सपोर्ट तो नहीं कर रहा उनको, मैं सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन मैं तहरीक मैं तहरीक की बात कर रहा हूँ कि तहरीक जो होती है ये सदियों पे मुहीत होती है, ये एक दिन दो दिन से नहीं होती। ये जो अग्रेशन होता है पब्लिक का, ये एक दिन में बाहर नहीं आता, इनकलाब ऐसे नहीं आते, इनकलाब के लिए टाइम लगता है, होगा।
ना। मेरा मेरा बेसिकली आप ना वो समझे नहीं थे, टॉपिक नहीं समझे थे, सवाल नहीं समझे।
देखिए आप आप, आप नहीं मेरे पास, आप अपने टॉपिक से आप अपने टॉपिक से निकल गए हैं। आपने मुझसे क्वेश्चन किया था कि इंडियन का जेस्चर क्या,
मेरा सवाल तो सुन ले, मेरा सवाल तो सुन ले। मैं आपको कह रही थी कि अरेबियन सी के अंदर अब उनकी प्रेजेंस कितनी मैटर, मेरी मेरी पूरा सवाल तो होने दें, उनकी प्रेजेंस कितनी मैटर करेगी।
हाँ
देखिए जब तुर्की में ज़लज़ला आया था तो उन्होंने एड भेजी थी, तो तुर्की ने उनको अपना दोस्त बोल दिया, हालांकि उनके आपस में क्लैशेस भी चल रहे थे। इसी तरह से अजरबैजान के अंदर भी आया था, इसी तरह से बहुत से कंट्रीज़ के अंदर आया था, तो उनकी प्रेजेंस उन कंट्रीज़ में बहुत मैटर करती है। अभी अरेबियन सी के अंदर उनकी प्रेजेंस और कितनी मैटर करती है, मेरा ये सवाल था।
नहीं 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 वो मैटर करती नहीं करती मुझे नहीं इस चीज़ का पता। एज अ कॉमन मैन बात कर रहा हूँ कि ठीक है, उन्होंने अगर अच्छा काम किया है तो हम उसको वेलकम करते हैं। इस तरह के अच्छे काम तो हमने भी बड़े किए हैं।
अच्छा, रिलेशन हमारे अच्छे होने चाहिए।
डेफिनेटली होने चाहिए, डेफिनेटली होने चाहिए। रिलेशन तो होना ही चाहिए, क्योंकि जितनी कॉमन आवाम है वो सारे उनके
ये जो भारत में एक और पाकिस्तान बनाने की बात करता है और ये कहता है कि रिलेशन अच्छे होने चाहिए। बिल्कुल नहीं होने चाहिए। और मैं बता रहा हूं, हमारी जनता ऐसी हो गई है ना, जिस भी सरकार ने, चाहे वो बीजेपी की सरकार हो, चाहे वो कांग्रेस की, किसी भी सरकार ने अगर रिलेशन शांति का पैगाम वाला मामला चलाया फिर से, अमन की शांति और अमन की आशा, देखिएगा उसका क्या हश्र होगा उस सरकार का। मैं गारंटी दे रहा हूं इस बात की, देखिएगा।
अरे उनके साथ अच्छा चाहते हैं रिलेशन। रिलेशन में तो कोई भी किसी के अगेंस्ट नहीं जाता। ये तो गवर्नमेंट है वो जो उनकी स्ट्रेटजी अलग है, लेकिन जो आप किसी कॉमन पर्सन देखेंगे, कोई भी बंदा जो बच्चों वाला है, जिसके अपने बच्चे हैं, वो कभी भी नहीं कहेगा अपने बच्चों का निवाला निकाल के किसी और दे दिया जाए। हर कोई अमन चाहता है, कोई नहीं लड़ाई चाहता। ये लड़ाइयाँ, ये जो पॉलिटिकल उनके शॉप्स हैं वो चल रही हैं।
अच्छा, हमारे ऑफिशियल लेवल पर आपको क्या लगता है कि अच्छा पॉजिटिव जेस्चर जाएगा इस चीज़ का?
डेफिनेटली उन्हें करना चाहिए, अप्रिशिएट तो करना चाहिए ना।
बस दैट्स इट, एक लेटर छोटा सा लिख देंगे और फिर वही दिलों में नफरतें।
वो देखें, जिस तरह आप इस इंटरव्यू में से बार बार इंडियन पाकिस्तान की नफरत निकाल रही है ना, निकाल रही है ना, आप, नहीं नहीं आप निकाल रही हैं, मैं नहीं निकाल रहा।
अच्छा काम कर रही हो ना,
आप बार आप उसको अगेंस्ट को वो जो हेटर्ड है उसको निकाल रहे हैं बार बार।
अच्छा आप नहीं निकाल रहे, अच्छी बात है ना, निकालनी भी चाहिए।
नहीं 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 ये जैसे जब तक आप जैसे रहेंगे ना व्लॉगर्स एंड ये, फिर अमन नहीं होगा।
कैसे अमन नहीं होगा?
नहीं, आप बार बार दुश्मनी की बात लेके आ रहे हो, बार बार दुश्मनी की बात ले, क्यों?
मतलब अगर हम नफरतों को नहीं, मैं मैं कह रही हूँ दुश्मनी खत्म होनी चाहिए। मैं ये मैंने कब कहा है कि दुश्मनी बढ़नी चाहिए?
जब मैंने कहा ख़त्म होनी
तो कश्मीर की बात तो आप लेकर आए सर, कश्मीर का जिक्र आपने किया, लड़ाइयों का जिक्र आपने किया, भारत में एक और पाकिस्तान बनाने का जिक्र आपने किया। मैंने कहा ना, टोपी ट्रांसफर करने में पाकिस्तानी माहिर हैं बॉस, अपनी गलती कभी नहीं मानेंगे। नहीं नहीं, सामने वाली गलती नहीं, उसकी गलती नहीं, उसकी गलती, मेरी गलती नहीं है। और ये जो माइंडसेट है ना, नफरती और दूसरों को टोपी ट्रांसफर करना, पाकिस्तान इसी वजह से बर्बाद हो रहा है।
होना चाहिए।
है तो हमारा दुश्मन है, लेकिन
अभी भी दुश्मन कहेंगे
दुश्मन तो दुश्मन ही है ना। मेरी बात सुन, हम मुसलमान है, वो और मज़हब के लोग हैं, लेकिन
तो चाइना भी और मजहब का लोग है।
चाइना और मज़हब का है, लेकिन चाइना के अंदर इंसानियत वाली बात है।
क्या इंसानियत वाली बात है? आपने देखा उन्होंने मुसलमानों का क्या हाल किया चाइना में? डॉलर लेते हैं तो सब भूल जाएंगे।
नहीं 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 नहीं, डॉलर की बात हम नहीं करते। मुसलमान जो है ना, मुसलमान कि ना, चाइना ने हमारा बहुत साथ दिया है।
क्या साथ दिया? कर्जे दिया और क्या किया?
कर्जा तो जब तुम मुश्किल वक्त में होता है, तुम होती हो, तुमको कोई कर्जा दे तो वो अच्छा नहीं होता।
वो तो सऊदी ने भी दिया है, वो तो उसने भी दिया है, दुबई ने भी दिया है, वो तो सबने दिया है। अलग क्या किया चाइना ने?
चाइना ने बहुत सारे सी पैक नहीं हमारा रोज़गार मुहैया होगा।
वहां पर जो मुसलमानों के साथ किया जा रहा है उस सबको भूल जाएंगे आप?
नहीं, उसको क्यों भूलेंगे, वो तो उसी जगह पे बात खड़ी रहेगी ना। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो भी उसके मुतबादल करना हो कर, हमारी।
बड़े मुनाफिक लोग हैं यार पाकिस्तानी, कसम से यार, बड़े मुनाफिक लोग हैं।
इसीलिए हालत है आज पाकिस्तान। आपका खुदा भी आपकी मदद नहीं कर रहा है। वो जानता है कि कितने गलीज लोग हैं पाकिस्तानी, पूरा पाकिस्तान नहीं लेकिन मैक्सिमम। इतना, इतनी मुनाफ्कत भरी है आपके अंदर, इतनी कि आप सही और गलत का भेद भूल गए हो। अरे ये वही चाइना है, सोलह हजार से ज्यादा मस्जिदें तोड़ दी, लेकिन तुम्हारे गले से चूं की आवाज नहीं निकली है। वो लब्बैक वाले, वो टीएलपी वाले जो आए बात पर इस्लाम खतरे में खतरे में, उनकी औकात नहीं है कि चाइनीज एम्बेसी के बाहर जाकर प्रोटेस्ट कर दें। और जितने भी लब्बैक वाले सुन रहे हैं, खुला चैलेंज है तुम लोगों को, पक्के मुसलमान हो ना, जाओ चाइनीज एम्बेसी के बाहर प्रोटेस्ट कर दो अपने मुसलमान भाइयों के लिए। नहीं करोगे, गले में डॉलर का पट्टा बांध रखा उसने चाइना ने, जहां बोला टाइट टाइट कर देगा, जहां बोला टाइट कर देगा। ये झूठा इस्लामिक जो कहते हो ना कि हम ये हैं, झूठे हो तुम लोग।
भारत के बारे में क्या कहेंगे?
भारत तो हमारा साफ ज़ाहिर दुश्मन मुल्क है ना।
उनकी अभी तक कितनी अहमियत बढ़ जाएगी इस इस बात इस इस किस्से के बाद?
बात बने या ना बने, लेकिन दुश्मन दुश्मन ही है।
दुश्मन दुश्मन होता है, चाहे वो आपकी जान बचा ले, लेकिन है वो दुश्मन ही। हम तो उसको अच्छा नहीं कहेंगे ना, नो नहीं कहेंगे।
<laughs> हाँ नहीं नहीं
क्यों नहीं कहेंगे? इंसानियत मर गई।
नहीं नहीं, इंसानियत अपनी जगह पे है, लेकिन मुसलमानों के तो वो दुश्मन है ना।
कैसे दुश्मन है ये बता दें।
एक मुसलमान है, एक और मज़हब है, क्या उसका फ़र्क नहीं है?
ये मैं वही तो कह रही हूँ, फिर ये तो चाइना का भी फर्क है ना, जिसको आप सोच
अच्छा, चाइना ने किसको नुकसान पहुंचाया है?
मुसलमानों को बहुत बार।
कब? पा, पाकिस्तानी मुसलमान थे।
जी, और कौन थे? अच्छा, आप आपके लिए सिर्फ मुसलमान पाकिस्तानी होने चाहिए और जो मर्जी मुसलमान हो।
पूरी दुनिया के जो मुसलमान है ना, कलमा गो, मैं तो वैसे बाय द वे बात कर रहा हूँ।
चलिए उसको छोड़े, मुझे ये बताएं भारत ने मुसलमानों को क्या नुकसान पहुंचा, ये बताएं।
भारत ने क्या नुकसान? भारत ने हमारे साथ दो जंगें लड़ी है।
चार लड़ी है।
हाँ, तो मुसलमान जो उधर बैठे हैं उनका जीना हराम किया हुआ है।
तो बुला ले फिर उनको इधर, वो आते क्यों नहीं है यहाँ पर?
इधर तो
वो यहाँ पर क्यों नहीं आना पसंद करते हैं? हमने तो इस्लामिक जमहूरिया हमारा पाकिस्तान है, हमारा पाकिस्तान तो मुसलमानों के लिए था, वो इधर क्यों नहीं आ रहे हैं?
ये तो नहीं है ना, ये एक मुल्क में सौ आदमी के रहने की जगह है, तो पाँच सौ उसको इधर बैठा दे तो आप किधर जाओगे? आप कोई और मुल्क ढूंढेंगे।
अच्छा चले, अच्छा चले छोड़े, पाकिस्तान नहीं आते सऊदीया चले जाएं, वहाँ रह, अपने जो है वहाँ का अपनी नेशनैलिटी ले लें, दुबई चले जाएं वहाँ की नेशनैलिटी ले लें।
अरे अपना काम अपना घर कोई भी नहीं छोड़ता।
जहाँ देखें जहाँ जुल्म होता है ना, वो हज़रत अली का कौल आपको भूल गया कि जुल्म नहीं बर्दाश्त हो सकता।
हाँ
हाँ, तो जहाँ जुल्म हो वहाँ कोई नहीं रह सकता है। आपको एक कमरे में बंद कर दिया जाए, सुने
नहीं, जुल, जुल्म का मुकाबला करना चाहिए।
आपको एक कमरे में मैं बंद कर दूं, ना पानी दूं, ना पानी दूं, ना खाने को दूं, जुल्म इतना ज़्यादा करूं, आपका क्या दिल करेगा कि आप उस दरवाजे को तोड़ के भाग जाए? आप वहां रहना पसंद करेंगे?
नहीं,
नहीं रहना पसंद करेंगे। तो सेम उन्हीं के केस में भी तो सेम यही है,
उनके बाप दादा की उधर कब्रें हैं, घर हैं, किसी का दिल नहीं करता घर छोड़ने को।
चाहे जुल्म हो जाए, चाहे डंडे बरस रहे,
जुल्म का मुकाबला तो फिर करते ही हैं।
मुकाबला करते हैं।
हाँ, मोदी आपने देखा नहीं है, मुसलमान जो है वो जब मोदी जुल्म करता है तो मुसलमान का मकाम भी है ना जो शहीद हो जाता है।
ये चीज़ सऊदीया को नज़र क्यों नहीं आती है, दुबई को नज़र क्यों नहीं आती है? हम कोई अनोखे लोग हैं जो सऊदीया को नज़र नहीं आता है, दुबई किसी मुस्लिम कंट्री को नज़र नहीं आता, वो सब हमें नज़र आता है।
जो सऊदीया वाली बात तुम करती हो ना, वो
दिल को नुकसान पहुंचता है, आपके दिल को ठेस पहुंचती है। आप
ठेस पहुंचे या ना पहुंचे, उम्मत मुसलमान को मुसलमानों का जो है ना, मुसलमानों के लिए खड़ा होना चाहिए। देखो अब इसराइल जो जुल्म कर रहा है फ़लस्तीन के अंदर, सबसे पहले सऊदीया को चाहिए था खड़ा होना। ये लोग अंग्रेज़ों के पिट्ठू बने हुए हैं। गुलाम।
पाकिस्तान भारत की बात करें,
तो पाकिस्तान नहीं,
शुक्रिया अदा करना चाहिए उनका क्या?
अरे तो पाकिस्तान ही खड़ा हो जाता। अरे गैरत बची है तुम लोगों में तो खड़े हो जाओ, अपनी फौज भेज दो इजराइल से लड़ने के लिए, भेजो ना, गैरत मर गई है। सऊदीया को तो बोल दिया तुमने, अरे तो तुमने क्या उखाड़ लिया, तुमने क्या कर दिया उनके लिए, बेचारे फिलिस्तीनियों के लिए? न तुम्हारे यहां से बंदे गए, न तुम्हारी फौज गई, बस बैठ के हाँ दो चार दो चार दो चार बयान दे दिए। अबे थू है ऐसे सपोर्ट पर।
मैं इस बात पे नहीं, नहीं।
शुक्रिया नहीं अदा करना चाहिए, उन्होंने बचा लिया, अभी भी शुक्रिया नहीं अदा करना चाहिए।
ब, बचा लिया तो ये कौन सी बात है?
भाई सत्रह जाने आपके लिए कोई मैटर नहीं करती हैं, आपके लिए कोई मैटर नहीं करती।
हमने भी नहीं नहीं नहीं, शुक्रिया अदा हम नहीं करना चाहते।
क्यों नहीं करना चाहते ये तो बताएं।
हमने भी कई दफ़ा उनको बचाया, क्या वो शुक्रिया अदा करते हैं?
अब
शुक्रिया उस अल्लाह का अदा करो।
अल्लाह ताला किसी इंसान को वसीला बना के भेजता है, भूल गए आप?
और नहीं, अल्लाह ताला, मेरी बात सुनो, जो, जो लोग बच जाते हैं ना, उनका दाना पानी अभी ज़मीन में होता है।
उनको बचाने के लिए अल्लाह ताला वसीले बनाता है, ये बात भूल गए?
बस वसीले तो बता,
डूबते को तिनके का सहारा।
चलो जैसे तुम बोलती हो ठीक है,
नहीं, शुक्रिया क्यों नहीं अदा करना चाहिए वो तो बता दें।
बस बात को सी ग्रेड ही रहने दो।
सिगरेट नहीं ना, अब तो हम आप मीडिया पर आ गए, अब तो आप कैमरे के आगे आ गए, तो आप बता दें क्यों शुक्रिया अदा नहीं करना चाहिए,
नहीं, इस बारे में मैं कुछ भी नहीं कहूँगा।
बता दें क्या क्या हो गया है, बता दें।
नहीं
जब आपने इतनी बात बोली तो थोड़ा तो जिगरा रखे बोलने का।
अरे नहीं नहीं, और जिगरा मैं किसी से नहीं डरता, अल्लाह से डरता हूँ बस।
बहुत अच्छी बात है, आप बता दें क्यों शुक्रिया अदा नहीं करना चाहिए।
मैं कैसे उनका शुक्रिया अदा करूं? क्या वो मुसलमान है?
आपकी अकेले
मुसलमानों ने बचाया तो फिर मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ।
इंसानियत मर गई है? आप सल्लम ने क्या, आप सल्लम ने कभी मना किया था कि अगर आपके साथ कोई नॉन मुस्लिम अच्छा करता है तो फिर भी मुसलमान कहे नहीं नहीं नहीं, ऐसा ऐसा तो कभी भी नहीं।
इंसानियत और फिर उसको उसको कांधे पे बिठा लो, नहीं ये नहीं हो सकता। मुसलमान
चाइना के तो यहाँ झंडे गड़ते हैं, पाक चीन दोस्ती बेमिसाल झंडे लहराते हैं हम।
असली बात जबान पे आ गई ना, ये वो सीक्रेट बात है, ये वो नफरत है जो आपके अंदर नॉन मुस्लिम्स और हिंदुओं के लिए भरी है। और बुजुर्गवार, ये नफरत आपकी जनरेशंस को खा चुकी है, आपके मुल्क पाकिस्तान को खा चुकी है, लेकिन अभी भी आपको वो नफरत समझ नहीं आ रही। कब्र में जाओगे ना, इसी नफरत के साथ जाओगे, चिंता मत करो। और तुम्हारी आने वाली पीढ़ियां भी इसी नफरत के साथ कब्र में जाएंगी। तुमको तो अभी दो रोटी मिल रही है, तुम्हारी आने वाली जनरेशन को रोटी भी नसीब नहीं होगी, याद रखना।
आप क्या बातें कर रहे हैं? आपकी सिर्फ एक, मेरी बात सुनिए, आपके जज्बात सिर्फ एक कंट्री के साथ ही जुड़े हुए हैं। आप हर किसी को नॉन मुस्लिम नॉन मुस्लिम कह रहे हैं सब। अब ये नॉन मुस्लिम वाला दौर नहीं है, अब इंटरनेशनल रिलेशंस वाला दौर है। आप कह रहे हैं ना कि वो मुसलमान नहीं है, हद हो गई आपकी वाली। उन्होंने एक अच्छा काम किया बजाय हम मुसलमानों का तो इखलाक मैटर करता है। आप क्या मैसेज दे रहे हैं सोशल मीडिया पर आकर?
सोशल मीडिया पर हम यही पैगाम देना चाहते हैं, ठीक है उन्होंने बचाया है तो हमारे मुल्क ने भी कई इंडियन कि ना समंदर में हमारी फोर्सेस ने भी उनको बचाया है। ये तो कोई ऐसी बात नहीं है, वो ऐसी कोई बात नहीं है। हम इसके बारे में
ये जो हमारा एटीट्यूड है ना कि ठीक है बचा लिया तो क्या कंधे पर बैठाए, इसी वजह से आज हमारी तमाम ममालिक के साथ ख़राब है, ठीक है, इसी वजह से तमाम ममालिक के साथ ख़राब है। ये तफरका हमें लेकर बैठ गया है, हालांकि तफरके से हमें मना किया गया है।
नहीं, फिर वो और तफरका है, ये तफरका नहीं है, ऐसे डूम मूर चलती है बात।
अच्छा, कौन सा तफरका है?
तफरके और बात के थोड़े हैं, यही तफरका आपको नज़र आता है। आप मीडिया वाले भी जो है, मेरी बात सुनो, सच को उजागर करेंगे, उजागर करोगे,
मैं तो सच बोल रही हूँ, मैं तो सच बोल रही हूँ, मैं इसीलिए तो आपके साथ बहस कर उजागर कर रही हूँ, मैं तो अपना काम कर रही हूँ।
ये हो सकता है ये आप बात ना ऊपर।
चलिए कोई मसला नहीं, चलिए बहुत शुक्रिया आपका, thank you.
ठीक है, अल्लाह।
बात यह कि एक तरफ इंसानियत भी है ना, सिर्फ ये तो नहीं है कि मसलन आप एक नज़रिए के पीछे चलेंगे, समझ गए। अब अगर कुत्ता भी मसलन पानी में गिरेंगे और आप देख देखते कि यार वो मर रही है, समझ गए, तो उसको भी इंसान बचाते हैं। इंसान तो बहुत बड़ी चीज़ है। तो बात यह अगर उन्होंने किया है तो अच्छा किया है। इधर
दुश्मनी उससे भी बहुत बड़ी चीज़ है, जो दुश्मन होते हैं वो तो जान की परवाह नहीं करते। दुश्मन कहते किसको हैं उनने? अच्छा वो ये भी तो कर सकते थे कि ये पाकिस्तानी है, इनको हम यरगमाल बनने देते हैं, लेकिन उन्होंने जान बचाई, एक बहुत पॉजिटिव जेस्चर है।
अच्छा बात है उन्होंने बचाए, लेकिन इधर और भी बात है, मसलन इधर हम उनके जासूस पकड़ लेते जो बराह रास्त मसलन हर चीज़ में मुलव्वस होते हैं।
कौन सा जासूस पकड़ा है?
मसलन जिस तरह वो कुलभूषण था जो उस दिन बहुत बड़ा नेट, नेट यानी जो उनका नेटवर्क था वो पकड़ा गया है।
तो वो उसके अलावा कौन था?
आप समझ, उसके अलावा जो उस दिन जो बड़ा वो पकड़ा है इन्होंने नेटवर्क, ये ये पाँच चार दिन हो गए, समझ गई कितना बड़ा हाँ ये जो उस दिन ये जो पकड़े बलूचिस्तान में, समझ गई।
कौन सा नेटवर्क?
तो देखो वो आते हमारे यहाँ मसलन खुल्लम खुल्ला कार्रवाई करते, हमें टारगेट करते, हमारे उलमा को टारगेट करते, हमारे जवानों को टारगेट करते, लेकिन फिर भी हम कहते कि ये दोस्ताना माहौल जो है बाकी हो। इसमें भी।
छोड़ो, खत्म करो यार, मैं समझ गया। और भला हो रिएक्शन चैनल वालों आपका कि पाकिस्तान का असली माइंडसेट आप लोग लेकर आ रहे हो और जिसको हमारे भारत के लोग देख रहे हैं, और जो अमन की आशा और फलाना ढिमकाना ये वो चलाते रहते हैं ना, अरे नामुरादों सुनो कि पाकिस्तान की आवाम का माइंडसेट क्या है, समझे? ये है असली माइंडसेट। एक कहता है कि मुसलमानों ने बचाया क्या, मुसलमानों ने बचाया होता तो मैं थैंक यू करता। खैर अच्छी बात है, देखो हम आपकी तरह नहीं हैं और यही सबसे बड़ा फर्क है। हमारे लिए इंसानियत पहले है, आपके लिए आपका रिलीजन पहले है, हमारे लिए हमारे हमारा इंसानियत पहले है। सबसे ऊपर हमारा देश है, उसके बाद इंसानियत है, फिर तीसरे नंबर पर आता है अगर वैसे कहूं तो। इसीलिए हमने उनको बचा लिया, समझे? क्योंकि हमारा दिल गवारा नहीं करता कि सामने उनको छोड़ के चले जाए, मार देंगे तो क्या होगा, हमारा दिल गवारा नहीं करता। प्रोफेशनल लोग हैं ना हम लोग। पाकिस्तानी नेवी ने तो जवाब ही नहीं दिया डिस्ट्रेस सिग्नल का, सुन के चुपचाप वायरलेस बंद करके बैठ गए, आ, नहीं यार कुछ नहीं करना, छोड़ो जान दो, मरने दो। अरे यहां पे तो जान बचाने का सवाल था, रशिया यूक्रेन में नहीं किया, कहीं नहीं करते। करगिल में तो तुम्हारे बंदे मारे गए, उनकी लाश तक तुम वापस लेने के लिए तुमने नहीं किया, वो तो हमारे कहने पर, जोर देने पर कुछ लाशें गई वापस। ये तो है आपकी कौम। मत करो थैंक यू भाई, बिल्कुल मत करो। और बहुत जरूरी है ऐसे इन लोगों के विचार सामने आना, ताकि भारत के लोग भी देखें और समझें कि किन के लिए हम अमन की आशा चला रहे हैं, किन से हम कहते हैं कि जी रिलेशन बेहतर कर लें। कोई जरूरत नहीं रिलेशन बेहतर करने की। मेरा वश चले तो मैं 40 फीट मोटी दीवार बना दूं यहां से लेके वहां तक इंटरनेशनल बॉर्डर पर, कोई रिलेशन नहीं रखना है। वो सानिया मिर्जा गई थी ना सबसे लड़के, अपने दोस्तों से, अपनी फैमिली से लड़के गई थी ना शादी करने, शोएब मलिक से, मुंह लटका के बैठी हुई है आजकल।
पाकिस्तानी होते ही धोखेबाज हैं, सारे नहीं लेकिन मैक्सिमम, क्योंकि यहां तो जान बचाने के बाद भी यहां पे मतलब तीन बंदे थैंक यू नहीं बोल रहे, सब बता रहे हैं वो कर दिया तो ठीक है, कर दिया तो कर दिया ठीक है। और पहला बंदा बोला कि हाँ ठीक है, कर दिया तो कर दिया, इंसानियत है, लेकिन हम नहीं मानते जी, ठीक है भाई मत मानिए। तो असली चेहरा पाकिस्तान का ऐसे ही दिखता है जब ऐसे लोग आकर चैनल पर, सोशल मीडिया पर वीडियो बनाते हैं और फिर ये पूरी दुनिया में फैलता है, तब तो पाकिस्तान का असली चेहरा दिखता है। comment करके आप बताएं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।